यूपी में मौनसून की महरबानी लोगों पर भारी पर रही है जगे जगे जल भराव से लोग परिशान है प्रदेश में 48 घंटे में प्राकृतिक आपदा में कितनी जिंदगियां खत्म हो गई उससे जुड़ी एक रिपोर्ट देखिए यूपी पर टूटा उद्रत का तहर शहर शहर आसमानी आपक जल प्रलैसी आहाकार बारिश मुस्दाधार चोड़ तरफावा बिजली की गर्जना काले घंटे बादनों से खिरा आसमान चारों तरफ बरस रहे बद्रा नग्यों का पठता चलिस्तर और खर सड़क दुकान अस्पताद स्कूल सब चलमग यह तस्वीरे बया कर रही हैं कि इस बार उद्रत यूपी पर इस पदर महरबान हो गई है कि बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही कहीं थम्टी भी है तो बाद में फर शुरू हो जाती है 48 घंटे में कितने जिन्दगियां होई खर्ट भरत में मौनसून अपने साथ खुश गवार मौसम के साथ दुख दर्द और आसों का सैलाब लेकर आया है उद्रत की मार ऐसी पड़ी है कि बीते 48 घंटों में यूपी में प्राकरतिक आपदा से मरने वालों की तादाद 18 हो चुकी है जबकि 24 घंटे में 8 लोग अपनी जान गवा चुके हैं इसमें से 5 की आसमानी बिजली, 2 की डूबने और एक की साप काटने से मौत होई है और 12 जिलों में अत्यधिक कम वर्शा होई हैं मौसम विभाग के अलर्ट की मावजूद जल जमाव की तस्तीरें बता रही हैं कि इस बार भी सरकारी तैयारियां दुरूस्त नहीं हैं जिससे जान माल का भारे नुक्तान जनता को उठाना पड़ रहा है यूपी पर टूटा उद्रत का कहर शहर शहर आसमानी आपक जल प्रलैसी आहाकार बारिश मुस्त लाधार जो तरफावा बिजली की गर्जना काले घने बादनों से खिरा आसमान चारों तरफ बरस रहे बद्रा नग्यों का पठता चलस्तर और खर सड़क दुकान अस्पतार स्कूल सब चलमक यह तस्वीरें बया कर रही हैं के इस बार उद्रत यूपी पर इस कदर महरबान हो गई है के बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही कहीं धम्टी भी है तो बाद में फिर शुरू हो जाती है अरतालिस घंटे में कितने जिंदग्यां होई खर भरत में मौनसून अपने साथ खुशगवार मौसम के साथ दुख दर्द और आंसों का सैलाप ले कर आया है उद्रत की मार ऐसी पड़ी है के बीते 48 घंटों में यूपी में प्राकरतिक आपदा से मरने वालों की तादाद 18 हो चुकी है जबकि 24 घंटे में 8 लोग अपनी जान गवा चुके हैं इसमें से 5 की आसमानी बिजली, 2 की डूबने और एक की साप काटने से मौत होई है मौसम विभाग के मताबिक प्रदेश के 33 जिलों में अधिक वर्षा, 21 जिलों में सामानी वर्षा, 9 जिलों में कम वर्षा और 12 जिलों में अत्यधिक कम वर्षा होई है मौसम विभाग के अलर्ट के मावजूद जल जमाव की तस्थीरें बता रही हैं कि इस बार भी सरकारी तैयारियां दुरूस्त नहीं हैं जिससे जान माल का भारी नुक्तान जन्ता को उठाना पड़ रहा है एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी